सुब्र बातम बच्चो पिछले वीडियो में आमने गटी का समय के बारे पढ़ा था वो जो पिछला वीडियो था मारा उसको चार अंका है और उसको आपने पढ़ लिया होगा अब मैं आपको आपके पैंद के अंदर चार अंकी ये संधी आती है संधी के अंदर भी सरकार ने कोर्णकाल की विज़े से आपकी सलिवस को छोटा कर दिया गाए जिसके अंदर कुछ मैंन संधी है वहीं आपको पढ़ाने में जा रहा हूँ तो पहली बाद तो हम यह देखेंगी कि संदी किसे कहते हैं दो वर्णों के मेल को दो वर्णों के मेल को हम संदी कहते हैं दो वर्णों के मेल को संदी कहते हैं जैसे विध्या पलस आलाय यहां भी आ है और यहां भी आ है यहां और आ दो वर्ण है स्वर वर्ण है और दोनों वर्ण मिले गए तो यह विध्याला बन गया और दो वर्णों आपसे मिलते हैं उन्हीं को हम संदी कहते हैं अब संदी के अंदर भी आपके 10 के अंदर संस्क्रित में जो मुख्य संदी चाहती है छोटा सलेवस करें के कारण वो है व्यंजन संदी आपके व्यंजन संदी आती है और व्यंजन संदी के भी दो पार्ट इसके अंदर पहले बात तो हम इसमें पढ़ेंगे कि व्यांजन संदी या हल संदी किसे कहते हैं तो जब किसी व्यांजन हल जब किसी व्यांजन व्यांजन वन आप जाते हैं हल भी व्यांजन को भोते हैं किसी व्यांजन वन के साथ व्यांजन हल या अजस्वर का मेल होता है तब वहां व्यांजन संदी मानी जाती है यानि किसी व्यांजन वन के साथ या तो व्यांजन वन हो या फिर व्यांजन वन के बाद स्वर वन हो और उन दोनों का मिलन होता है तो वहाँ व्यांजन संदी मानी जाती है अब देखे इसके अंदर भी इसका हमें दो पार्ट इसके अंदर आपके सलेबस के अंसार हम बतला रहें आपको इसके दो पार्ट पहला है वरग ये पर्थम वरण से तृतिये वरणे तृतिये वरणे परिवतनम यानि जो पहला वरण है वरग का व्यांजन वरण का पर्थम वरग है उसको तृतिय वरण में बदना पर्थम वरग है उसके वरण का पहला अक्सर है उसको तृतिय वरण में बदना दूसरा पॉइंट इसका पर्थम वरण से जो वरग का पहला वरण है उसको पंचम वरण में बदरना यानि जो पर्थम है उसको तो बदरना है तृत्तिय वरण में और दूसरा इसका भाग है वो है पर्थम वरण पर्थम वरण को बदलना है पंचम वरण में तो हम पहले देखेंगे जो पर्थम भाग को त्रित्य वरण में बदलना पर्थम जो वरण है उसको हम त्रित्य वरण में बदलनेंगे उसको किस तरह बदलना हमारे को तो देख यह पर्थम वरण यह है कै चै टै टै पै वरग का पहले एक्सर वर्ग का पता है हमने वर्गिये पर्थम वर्ण से तृत्तिये वर्णे परिवर्तनम यानि वर्ग का पर्थम वर्ण है उसको हमें तृत्तिये वर्ण में बदलना है तो देखो पहला वर्ग का पहला एक्सर कुण सा है वर्ण कै, चै, टै, तै और पै उसके बाद में अगर वरग का तीसरा चोथा अक्सर यानि कोई सब्द है उसके अंत में कै चै टै तै पै यानि वरग का पहला अक्सर है और पलस के बाद में शुरू में वरग का तीसरा चोथा अक्सर है या फिर ये रे ले वे है ओर श्वर तेरह स्वर होते हैं या फिर कोई स्वर हो कहने का मरलब इन पांचों जो वरक के पहले अक्षर है वरन कै, चै, टै, तै, पै इसके बाद में अगर वरक का तीसरा चोथा अक्षर आता है या फिर ये, रे, ले, वे, है, ओ या फिर कोई स्वर आता है तो ये कह है ये बदा जाता है गय में यानि इसको हमें 30 ट्रक्षर बदलना है देखो इसके अंचार पर्थम वण का त्रित्य वण में बदलना कह बदा जाएगा कह का 30 ट्रक्षर क्या होता है गय चे का तीस लक्षर होता है जे टे का तीस लक्षर होता है डे और टे का तीस लक्षर है डे और चोथे का पे का तीस लक्षर है बे तो कोई भी वर्ण हो उसके अंदर अगर कोई सब्द है उसके अंत में के, चे, टे, टे, पे ये पाँचों वण आते हैं शुरू में और उसके बाद में वरक का तीसरा चोथा अकसर आता है या फिर ये रे ले वे है और या फिर स्वर आता है तो आपको कै को बदलना है गय में, चै को बदलना है जै में, पै को बदलना है डै में, पै बदलना है डै में, पै बदलना है अपने तीशेक्सर में बह में जैसे उदान के लिए वाक प्लस इज़ है अब यहाँ देगे हैं वाक प्लस इज़ है वाक प्लस इस है वाक में कह है या आ आ रिया कह? कह वाला? कह आ गया यहाँ? प्लस के बाद में कोई भी सब्द आता है उसके सुरू में वरकात पीशरा चोथा अकसर या फिर ये रे ले वे है और या कोई सुर है तो हमने यहाँ देखा कि ए से इसके इन अकसरों में कौन शावरना है शिरफ की है तो यह सुरवाल अकसर है का सुर तो कह के बाद में आ गया इसको अमने मिला है तो वाग इस है उसी तरह है अप प्लस जह आप में यह वाला पय आया प्लस जह लेकिन इसका नियम क्या है की पय के बाद में इन एक्सेनों के बात ने उटका 13 उत्य आफिर या पे यह यृकला है यह फीर अब जो तो इसमें नगुन से रहा है इसमें है जैंव में तो यह तो यह पैय का क्या हो जाएगा बैय यह थिसके तरखता है दो पह के तहने यह जाएगा आपज़ इसको मिलाहेंगे हम आपज़ है उसी तरह है अचिय प्लस आदि अच्छा है अच्छा के यांत में च्याय आया है तो च्छे के प्लस के बाद में कोई अक्षर है उसके सुरू में पिर यह रहे है उस्वर इसमें आया है तो स्वर से पहले जय है तो चय कुण शे मतला जाएगा जय में चय के इस्थान पर जय हो जाएगा तो इसको मिलाएं गया इंगी तो जय कि अज आदी इसको मिलाएं गया अज आदी कि वाइक पलस दत्त हाँ वाइक प्लस दथा में कह के बाद में द्य आ गया यानि वर्ग का तीसर आ गया है तो द्य से अब ऐसी स्थिती में हमारे को पीस रख तर गया तो इससे पहले कुंड सा है कह कि से बतार जाएगा गंद है यहां वाग पलाश दत्ता है सको मिला यह वाग रत्ता चोंग है अव् hadi एक दूसरिख इसलिकर और यह तो है वलक है यह वरक के परथम वरण को 141 में परिवत्तन करना यहीust परथम पर तीसर्य वरण में बदर्ण यहां है पर्थम को 35 कभी सब्दय उसके आंत्व तो हमें पलस के बाद में कोई शुरू में पंचम वरण यानुनासिक वरण नासिक के वरण क्या को बदनना है किसमें बदनना है फांक हक्सर में तू Restaurant आ होता है पेका होता है यह नहीं है देख वत तरह affiliate ने कम abre आए तो उ हुदार देखेंगे जैसे वाग पालस म कर मिलें मिलें कर जानो कर यह कसर है कि पन्चमर्ण शेगी जैसे वाग पलस मयम क्या आ गया क्या वाला ये गोई कह बदेंगे पलस के बाद में इदर पांच प्लस के बाद में पांच वाक्षर होना चाहिए और तो अब एक आ गया कैसे मतना जाए गया में इसको में लाएंगे इसके अंदर कहके अधान पर जाएंगा गया तो वांग मैं उसी तरह है जगत प्लस मोहीनी जगत प्लस मोहीनी प्लस के बाद में क्या आगया मैं आगया इसका पांच वाक्षर और ते ते को हम किसी बतलेंगे तो थे इसका क्षर कोन सा है ते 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 ने ने पांच वाक्षर जगत कह हो जाएगा नै इसकोह मिलाएंगे टैक के असना पर नहीं जाएगा तो क्या होजा गया जगन जगन मोहिनी उसी तरह एतत प्लस मुरारी इतत प्लस मुरारी गहा इसमें ते वाला ते आ गया और तत के बाद भी प्लस आ गया और उसके बाद में आ गया पंचमवरन कुण साय मैं तो मैं गज़त टेक की स्थाप क्या जा गया है नैं इसको मिलाएंगे हम एतन मुरारी इस तरह यह उद्रण बाकी के हैं आ इसको में तरह है अप्ल से अखिला वहम पहरन वहम किसी में पतलेएंगे यहां इसका होलाई तरह हम सੀन प्रहा है पतलेंगे हैं है यहां पलस के बाड़ में अमारे को पेंचमन देखना है तो है इसका हो है मैं के इसका मिला है या लिए संदी का पहला पार जिसका दो भाग ये वरक को अपने प्रथां मेरें से रॉड़ने बदलना ज doss ऐसे आप यह आप मैं तो इसको इस वीडियो कम से कम दो या तीन बार देखेंगे आपको बार बार देखेंगे इसको तो अपने आप आपको याद बजाएगा थेंक्यू और इसका मेटरम और अगेर देखेंगे